Nestle company का नाम सुनते ही हमारे दिमाग में सबसे पहले मैगी, मिल्क बार, किट कैट और नेस्कैफे चीजों का ख्याल ही तो आता है, क्योंकि एशिया में Nestle की यही सबसे ज्यादा चीजें तो फेमस हैं। हम सब Nestle को दुनिया की बेस्ट फूड कंपनी के रूप में जानते हैं, लेकिन क्या आप लोग ये जानते हैं कि आज ये साफ सुथरी नजर आने वाली कंपनी की हिस्ट्री असल में बहुत ही डार्क है। दरअसल Nestle ने अपने प्रॉफिट के लिए बहुत सारे लोगों की सेहत के साथ ऐसे खिलवाड़ किए हैं जिसे जानकर आपके भी होश उड़ जाएंगे। दरअसल Nestle कंपनी की हिस्ट्री 1866 में एंग्लो स्विस कंडेंस मिल्क नाम की कंपनी से स्टार्ट हुई थी, जो कि दो अमेरिकन ब्रदर्स चार्ल्स और जॉर्ज पेज ने मिलकर स्टार्ट किया था। फिर बाद में कंपनी 1905 में हेनरी Nestle नाम की हेनरी Nestle कंपनी के साथ जुड़ गई। ये दोनों कंपनीज के जुड़ने पर जो एक नई कंपनी बनी उसी को तो Nestle का नाम दिया गया। Nestle ने अपने बिजनेस की स्टार्टिंग बेबी फूड बनाकर, जो कि स्पेशली उन्हीं बच्चों के लिए थी जो किसी वजह से मदर फीड नहीं कर पाते थे, और उस वक्त ये पहली बार था कि किसी कंपनी ने बेबी फूड जैसा कोई प्रोडक्ट भी बनाया हो, इसीलिए इसको Nestle का एक बहुत बड़ा अचीवमेंट माना जा रहा था। लेकिन फिर भी Nestle अपने इस प्रोडक्ट से सेटिस्फाइड नहीं था, क्योंकि Nestle का ये बेबी फूड सिर्फ गिने चुने लोग ही खरीद पा रहे थे, जिससे Nestle के कस्टमर बेस और कंपनी की ग्रोथ बहुत ही लिमिटेड हो गई। इसलिए Nestle कैसे भी करके अपना कस्टमर बेस बढ़ाना चाहता था। अब ये पॉसिबल तो उसी वक्त हो सकता था ना जब उसका ये बेबी फूड सभी लोग खरीद पाते, और इसीलिए Nestle ने अपने प्रॉफिट के लिए एक ऐसा घिनौना कदम उठाया जिससे सेंचुरी का सबसे बड़ा स्कैंडल बन गया। दरअसल Nestle ने एक ऐसा कंपनी कैंपेन चलाया जिसमें लोगों को ये बताया गया कि ये बेबी फूड बच्चों की सेहत के लिए माँ के दूध से भी ज्यादा बेहतर है, और लोगों को इस झूठ पर यकीन दिलाने के लिए Nestle ने बहुत सारे डॉक्टर्स को भी खरीद लिया था, जब जो अपने पेशेंट्स को यही सजेस्ट करती कि वो अपने बच्चों को Nestle का बेबी फूड ही दें। और Nestle की ये झूठी स्ट्रेटजी काम कर गई और मदर्स ने अपने बच्चों को फीड करवाने की जगह ये बेबी फूड खिलाना स्टार्ट कर दिया, और देखते ही देखते Nestle की सेल कुछ ही दिनों में जमीन से आसमान पर पहुंच गई। Nestle का ये बेबी फूड दुनिया भर में बिकने लग गया, यहाँ तक कि अफ्रीकन कंट्रीज में भी, जहाँ पीने के लिए साफ पानी तक नहीं होता था, वहाँ पर भी औरतें अपने बच्चों को गंदे पानी में ही ये बेबी फूड मिलाकर खिलाने लगी। उन्हें इस बात का अंदाजा ही नहीं था कि वो पानी उनके बॉर्न बेबीज के लिए कितना ज्यादा हार्मफुल था, और यही वजह थी कि उस वक्त अफ्रीका के अंदर Nestle का बेबी फूड खाने वाले बच्चे डायरिया और नमूनिया जैसी बीमारियों से मरने लग गए। Nestle को ये सब कुछ पता भी था, लेकिन फिर भी वो लोगों को चुपचाप अपना प्रोडक्ट बेचता रहा। लेकिन आहिस्ता आहिस्ता लोगों को ये समझ में आने लगा कि ये एडवर्टाइजमेंट कैंपेन झूठा है और बच्चों के लिए मदर फीड ही सबसे ज्यादा बेस्ट है। यहाँ तक कि 1978 में Nestle के ऑफिसर को कंपनी के सारे काले कारनामों का भी पता चल गया, लेकिन वहां भी उन्होंने यही कह दिया कि भाई कंपनी की तरफ से सभी किस्म की वार्निंग्स बेबी फूड पर पहले से ही लिखी हुई हैं, इसलिए इस प्रोडक्ट से होने वाली किसी भी किस्म के नुकसान में कंपनी की जिम्मेदारी नहीं है। अब ये मैटर सामने आने के बाद लाखों लोगों ने Nestle को बायकॉट भी किया और 1981 में WHO ने एक नया रूल बनाया जिसके तहत कोई भी कंपनी अपने प्रोडक्ट को मदर फीड से कभी भी कंपेयर नहीं कर सकती। लेकिन इस सब के बावजूद भी Nestle किसी न किसी तरीके से अलग अलग कंट्रीज में लोगों को बेवकूफ बनाकर अपना ये प्रोडक्ट लगातार बेचता रहा। यहाँ तक कि कहा जाता है कि Nestle आज भी डॉक्टर्स को पैसे देता है और इसके बदले में डॉक्टर्स Nestle को प्रमोट करते हैं। वैसे अगर आप लोग ये सोच रहे हैं कि Nestle की सिर्फ यही एक काला करतूत था तो आप गलत हैं। Nestle ने बेबी फूड के अलावा और भी बहुत सारे गलत काम किए हैं। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि पानी इंसान की सबसे बड़ी बेसिक नीड है और दुनिया भर में मैक्सिमम जगहों पर पानी फ्री में ही मिल जाता है। लेकिन इसी मुफ्त के पानी को अगर बोतल में भर कर बेचा जाए तो इसकी कीमत कितनी हजार गुना तक बढ़ जाएगी। अब Nestle जैसे बड़ी कंपनी इतनी अच्छी बिजनेस अपॉर्चुनिटी को आखिर कैसे छोड़ देता। उन्होंने इस बिजनेस में भी हाथ आजमाया, लेकिन बेबी फूड वाले कैंपेन की तरह यहाँ भी उसने झूठ का ही सहारा लिया। Nestle ने पानी का एडवर्टाइजमेंट कैंपेन कुछ इस तरह से चलाया जिससे लोगों को ये लगा कि ये कोई नॉर्मल पानी नहीं बल्कि पहाड़ों से निकलने वाला चश्मों का पानी है, और उसी नॉर्मल पानी को अच्छी खासी कीमत में सेल करना शुरू कर दिया। 2013 में कुछ रिपोर्ट्स के अंदर ये बात सामने आई कि Nestle ने पाकिस्तान के कई गाँव से अपना वाटर बिजनेस के लिए काफी ज्यादा पानी निकाला, इतना कि उन गाँव में रहने वालों के पास पीने तक का साफ पानी भी नहीं बचा और आखिरकार उन लोगों ने गंदा पानी पीकर अपना गुजारा किया, जिससे लोग तरह तरह की बीमारियों में मुब्तला हो गए। अब इस खबर के लीक होने के बाद दोबारा से Nestle की बहुत ज्यादा बदनामी। Nestle के कारनामे यहीं खत्म नहीं होते। चॉकलेट जिसके लिए Nestle सबसे ज्यादा फेमस, लेकिन इस प्रोसेस के खर्चे को कम करने के लिए Nestle ने एक ऐसा रास्ता अपनाया जिससे उसने पूरी दुनिया में बदनामी का दोबारा से सामना किया। ये तो हम सभी जानते हैं कि ककाओ पौधे की 80% से ज्यादा खेती अफ्रीकन कंट्रीज में होती है, जहां बहुत से ऐसे फॉर्म्स भी हैं जिनके अंदर इलीगली तरीके से लोगों को गुलाम बनाकर उसे जबरदस्ती काम करवाया जाता है, जैसे कि चाइल्ड लेबर और फोर्स लेबर भी कहा जाता है। अब क्योंकि इस तरह के फॉर्म्स में ककाओ बीन्स कम कीमत में मिल जाते हैं, इसीलिए Nestle अपना पैसा बचाने के लिए कई सालों तक इसी तरह के फॉर्म से ककाओ खरीदता रहा। लेकिन 2000 में जब लोगों को इस कारनामे का भी पता चला तो Nestle को एक और बार बदनामी का सामना करना पड़ा, जिसके बाद Nestle ने माफी मांगते हुए लोगों को ये भरोसा दिलाया कि वो 2005 तक उन सब फॉर्म से ककाओ लेना बंद कर देगा जहां फोर्स लेबर से काम करवाया। बहुत सारे कंट्रीज में Nestle को काफी दफा बायकॉट भी किया जा चुका है, लेकिन हैरत की बात ये है कि इन सब चीजों के बावजूद भी ये कंपनी वक्त के साथ साथ लगातार ग्रो करती जा रही और आज भी ये दुनिया की सबसे बड़ी फूड कंपनी है। इसका बिजनेस 190 कंट्रीज में फैल चुका है, जहां इसकी 376 फैक्ट्री, जिसमें तकरीबन 3 लाख से भी ज्यादा लोग काम करते हैं। Nestle के प्रोडक्ट जो कि दुनिया भर में बहुत ज्यादा पसंद किए जाते हैं और शायद यही वजह है कि इतने बड़े बड़े स्कैंडल्स के बाद भी ये कंपनी आज भी उतनी ही ज्यादा कामयाब है।